स्वागत है आप सभी का YouTube channel maths with ShahidAnsari में। अर्धवार्षिक परीक्षा कक्षा दसवीं के गणित विषय के अंतर्गत आज हम अध्याय 10 वृत्त के अंतर्गत महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करेंगे। इसमें आवंटित अंक कुल 5 है, एक अंक वाले प्रश्न पूछे जाना है 2 और 3 अंक वाला एक प्रश्न पूछा जाना है। तो इस प्रकार से यहाँ पे सबसे पहले रिक्त स्थानों की पूर्ति करने वाले कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जैसा कि आप देख रहे हैं 2020 2019 में भी यहाँ से प्रश्न पूछे गए थे। तो जैसा पहला प्रश्न है, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे खालिस्तान बिंदु पर स्पर्श करती है, तो यहाँ पे आएगा 1। इसके अलावा अन्य प्रश्न है, वृत्त के एक बिंदु पर केवल एक और एक खालिस्तान रेखा होती है, तो इसका आंसर आएगा स्पर्श। और इसके बाद इसका अगला प्रश्न है कि किसी रेखा द्वारा निर्मित कोण 180 ऋण थीटा हो तो उसका संपूरक कोण होगा, तो इसका संपूरक कोण होता है थीटा अंश के बराबर। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं किसी वृत्त की छेदक रेखा के दोनों सिरों पर संपाती होने पर वृत्त की खालिस्तान रेखा होती है, तो यहाँ पे यहाँ पे इसका आंसर होता है स्पर्श रेखा होती है। इसके बाद वृत्त की दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को खालिस्तान कहते हैं। तो दो बिंदुओं पर जब कोई रेखा प्रतिच्छेद करती है तो इसको हम कहते हैं छेदक रेखा, तो यहाँ पे आएगा छेदक रेखा। 2019 में यह प्रश्न आया था, एक वृत्त की खालिस्तानी समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती। तो जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे एक वृत्त खींचे और इसके समानांतर केवल दो स्पर्श रेखाएं हो सकती है, तो इसका आंसर आएगा 2। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं प्रश्न क्रमांक 7 के अंतर्गत, जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को खालिस्तान कहते हैं, तो यहाँ पे आएगा स्पर्श बिंदु कहते हैं, स्पर्श बिंदु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त की स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या खालिस्तान होती है, तो यहाँ पे लंब होती है, यहाँ इसका आंसर आएगा लंब। इसके बाद बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई रेखाओं की लंबाइयाँ हमेशा बराबर होती है, इसमें आंसर आएगा बराबर। इसके बाद आएगा बाह्य बिंदु से वृत्त पर खालिस्तान स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो यहाँ पे आएगा दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। बाह्य बिंदु से वृत्त के स्पर्श बिंदु तक रेखाखंड की लंबाई खालिस्तान होती है, तो यहाँ पर स्पर्श रेखा की लंबाई होती है। वृत्त की स्पर्श रेखा तथा त्रिज्या के मध्य बने कोण की खालिस्तान माप होती है, तो यहाँ पर आएगा 90 डिग्री। इसके अलावा अगला प्रश्न है, वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समानांतर होती हैं, यहाँ पे आएगा समानांतर होती हैं। इसके बाद वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त की खालिस्तान होती है, तो इसका आंसर है व्यास होती है। तो ये सभी प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपको दिख रहा है यहाँ पे सत्य असत्य क्वेश्चन यहाँ पे लिखना है। तो जैसा कि यहाँ पे दिया गया है प्रश्न क्रमांक 1 है, बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई बराबर होती है, तो ये कथन बिल्कुल सत्य है। इसके अलावा दूसरा प्रश्न है, वृत्त के अंदर स्थित किसी बिंदु से वृत्त पर कोई स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती है, तो ये भी कथन सत्य ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप जैसा कि देख रहे हैं तीसरे नंबर का क्वेश्चन ये आपको दिखाई दे रहा है।
और बाह्य बिंदु से वृत्त पर अनंत स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो ये कथन बिल्कुल असत्य है क्योंकि केवल दो ही रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो ये कथन असत्य हो गया। इसके बाद वृत्त के केंद्र से जीवा पर खींचा गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, 2019 में पूछा गया था, तो बिल्कुल सत्य है, जीवा को समद्विभाजित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समानांतर होती हैं, तो कथन बिल्कुल सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त की छेदक रेखा वृत्त को एक बिंदु पर स्पर्श करती है, तो ये कथन असत्य है, छठवां नंबर का असत्य है। इसके बाद सातवां नंबर का क्वेश्चन आप देख रहे हैं, वृत्त की रेखा स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है, तो ये कथन बिल्कुल सत्य है। इसके बाद अगला प्रश्न है आठवां, वृत्त की स्पर्श रेखा उसे दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, तो ये कथन असत्य है। और अगला प्रश्न है, एक वृत्त की दो समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, तो ये कथन बिल्कुल सत्य है। अंतिम प्रश्न, वृत्त की स्पर्श रेखा और वृत्त की त्रिज्या के मध्य बने कोण का एक ही माप समकोण होती है, तो ये बिल्कुल कथन सत्य होगा। अगला आप देख रहे हैं यहाँ पे एक शब्द में उत्तर देने वाले क्वेश्चन हैं, तो इसके अंतर्गत कैसे और किस प्रकार के क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। पहला प्रश्न जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे कि बाह्य वृत्त बिंदु से वृत्त के स्पर्श बिंदु तक रेखाखंड की लंबाई को क्या कहते हैं, तो इसका सही आंसर है स्पर्श रेखा की लंबाई, स्पर्श रेखा की लंबाई कहते हैं, तो ये आंसर इसका हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरे नंबर का, किसी वृत्त की समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, 2019 में पूछा गया था, तो दो हो सकती हैं इसका आंसर होगा। और तीसरा प्रश्न, किसी रेखाखंड द्वारा निर्मित थीटा कोण, तो उसका संपूरक कोण होगा, तो यहाँ पर संपूरक कोण लिखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वृत्त की छेदक रेखा के दोनों सिरों पर संपाती होने पर वृत्त की रेखा कहलाएगी, तो इसे हम कहते हैं स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँचवें नंबर का, एक बिंदु ए से जो एक वृत्त से पाँच सेंटीमीटर के केंद्र से दूरी दूरी पर है और वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई चार सेंटीमीटर, तो वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए, तो इसकी त्रिज्या तीन सेंटीमीटर निकल के आती है, इसको सरल करना पड़ता है। किसी रेखाखंड द्वारा निर्मित कोण थीटा हो तो उसका पूरक कोण होगा, तो नाइन्टी माइनस थीटा हो जाएगा। इसके बाद वृत्त की चाप त्रिज्या तथा केंद्र पर बने कोण में संबंध लिखना है, तो यहाँ पे होता है चाप बराबर कोण बटे त्रिज्या, तो ये इनके बीच में संबंध होगा। तो इस प्रकार से ये आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं, इन क्वेश्चन को तैयार कर लेना है। आप सही विकल्प की बात करें तो सही विकल्प के अंतर्गत कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं परीक्षा में, तो इसका पहला प्रश्न है यहाँ पे एक वृत्त की समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, तो इसका सही आंसर है बा दो हो सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त पर केंद्र से जीवा पर डाले गए लंब की लंबाई होगी, जबकि वृत्त की जीवा की लंबाई दस सेंटीमीटर, तो इनमें से कोई नहीं आएगा। नंबर का जैसे कि देख रहे हैं, यदि बिंदु पी ओ से ओ केंद्र वाले वृत्त पर पी ए पी बी दो स्पर्श रेखाएं हैं तो अस्सी अंश के कोण पर झुकी हैं, तो पी ए ओ ए का मान होगा, तो 2020 में यह क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका मान यहाँ पर होगा पचास अंश के बराबर, तो इसका आंसर होगा ए। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, एक वृत्त की छेदक रेखा वृत्त को बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, तो यहाँ पर इसका आंसर है बी दो। पांचवा क्वेश्चन है, एक बिंदु क्यू से एक वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की लंबाई 24 सेंटीमीटर तथा आर की केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर है, तो वृत्त की त्रिज्या होगी। इसे आप सरल करेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, तो इसका आंसर निकल के आता है करणी 119 सेंटीमीटर के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, छठवां नंबर का प्रश्न, वृत्त के अंदर स्थित बिंदु से वृत्त पर छेदक रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो इसका सही आंसर है अनंत रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो सा उत्तर सही है। किसी रेखाखंड द्वारा निर्मित थीटा कोण हो तो उसका संपूरक कोण होगा, तो इसका सही आंसर है 180 ऋण थीटा। पूरक कोण 90 ऋण थीटा होता है और यहाँ पे संपूरक कोण 180 ऋण थीटा होता है। एक वृत्त की त्रिज्या स्पर्श रेखा वृत्त को स्पर्श बिंदु पर स्पर्श करती है, तो इसका सही आंसर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इसका पहला आंसर सही है एक। नेक्स्ट है, एक बाह्य बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो बाह्य बिंदु से केवल दो ही स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो बा आंसर इसका सही होगा। वृत्त के अंदर स्थित बिंदुओं से स्पर्श रेखाओं की संख्या, तो जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे एक वृत्त बना हुआ है और इन इसके अंदर अगर स्पर्श रेखा एक बिंदु बना हुआ है तो इससे स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती है, तो इसका आंसर होगा कोई नहीं, सा आंसर होगा। इसके बाद देख रहे हैं हम यहाँ पे आपको सही जोड़ी बनाने को दी गई है, तो इसके सही जोड़ी के किस प्रकार के आंसर हो सकते हैं, जैसा कि हम देख रहे हैं अर्धवृत्त पर बना कोण, तो यहाँ पे समकोण होता है। इसके बाद वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है, तो इसको हम कहते हैं वृत्त का व्यास कहते हैं। एक वृत्त की स्पर्श रेखाएं, तो इसका जो सही आंसर है अनंत हो सकती हैं, और वृत्त की त्रिज्या तथा स्पर्श रेखा के मध्य बने कोण की माप होती है, तो यहाँ पर इसका जो आंसर है वह होती है एक समकोण के बराबर। तो इस प्रकार से ये आप देख सकते हैं कि ये आंसर इनके बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट है आपको यहाँ पे तीन अंक वाले प्रश्नों में देखते हैं, तो कैसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसा कि दिखाई दे रहा है यहाँ पे ये ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे कोण पीटी को का मान ज्ञात करने वाला क्वेश्चन है। यह दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं दी गई हैं और इस जीवा की लंबाई ज्ञात करना जिसमें छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। 2019 में ये प्रश्न आया था कि किसी वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समानांतर होती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है कि बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं की लंबाई बराबर होती है। 2019 और 20 में यह क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा बिंदु वृत्त से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। छठवां क्वेश्चन आप देख रहे हैं, 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था। जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले बिंदु P पर स्पर्श रेखा पी क्यू और ओर से जाने वाली रेखा से बिंदु Q पर ए इस प्रकार मिलती है कि ओ क्यू बराबर बारह सेंटीमीटर और पी क्यू की लंबाई हमें ज्ञात करना। 2020 में एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो इस प्रकार के क्वेश्चन कक्षा दसवीं के अंतर्गत अध्याय दस में वृत्त के अंतर्गत पूछे जा सकते हैं। तो इसी प्रकार के कंटेंट को देखने के लिए आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको प्रत्येक अध्याय के महत्वपूर्ण प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे प्रश्न बैंक के रूप में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।